Welcome back to Krupen Wind And Waves. तो आज हम बात करेंगे एक सबसे सिंपल नॉट के बारे में जिसका नाम है Overhead knot. तो Overhead knot के बारे में बात करते हैं। तो हमारी सबसे सिंपल नॉट जो हम लाइफ में सबसे पहले एक नॉट सीखते हैं वो है Overhead knot. तो जिसको बस एक सिंपल तरीका है, एक टर्न किया, हाफ इंच मारी और Overhead knot हो गई। और ऐसे ही बनाई जाती है same to same double overhead knot. एक, एक नॉट मारी और ये दूसरी नॉट मारी, तो ये हमारी हो गई डबल Overhead knot. तो ये हम लोग, अ, नॉर्मली कुछ चीज़ बांधने के लिए ऐसा यूज़ करते हैं घर पे, आपने देखा ही होगा, जैसे मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ। <clears throat> ओके, तो इसका मेनली, अ, शिपिंग इंडस्ट्री में यूज़ होता है, अ, start, stop the opening end of the rope. तो ये आपको फोटो दिखा रहा हूँ, ये देखो, इसमें आपको दिख रहा होगा कि, आ, ये रोप का एंड खुला हुआ है, उसको स्टॉप करने के लिए ऐसे एक नॉट मार दो एंड पे, तो ये यहाँ पे जो एंड खुलता है वो यहाँ पे आके रुक जाएगा। ओके, सेम टू सेम ये डबल है, डबल Overhead knot में भी हो सकता है। और इसका तो इसका दूसरा यूज़ है, ये देखो, ये जिसको ब्लॉक बोला जाता है, तो stop unravelling from the block. तो ऐसे ही जैसे हमने ये ब्लॉक में से पास किया, अभी सोचो कि ये ब्लॉक बहुत हाइट पे है और हम यहाँ से कुछ चीज़ यहाँ से यहाँ से कुछ उठा रहे हैं, यहाँ पे कुछ वजन है और यहाँ से कुछ खींच के इसको उठा रहे हैं। ओके, तो इसमें क्या करते हैं कि हम लोग अगर इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, ये ब्लॉक तो बहुत हाइट पे है, अगर यहाँ से हमने रोप खींचा तो ये ऐसे ही निकल जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, to stop unravelling from the block, तो यहाँ पे एक Overhead knot मार देते हैं। तो अगर आपका ये एंड छूट भी जाता है तो ये ब्लॉक पे आके रुक जाता है, तो आप क्या कुछ लंबी चीज़ लेके इसको नीचे खींच सकते हो। तो सेम चीज़ Overhead knot और डबल, डबल Overhead knot में भी होती है। तो ये नॉट इसके लिए यूज़ होती है। मैं आपको फिर से बता दूं कि stop, stop opening end of the rope and unravelling from the block. Okay, तो दूसरी नॉट के, नॉट जिसका नाम है, नॉट है ये Bowline. तो Bowline के बारे में बात करते हैं। तो Bowline कैसे बनाते हैं? Bowline बनाने के दो तीन तरीके हैं। तो वो बड़ी रोप्स में, छोटी रोप्स में कैसे बनाए जाते हैं, तो देखो आप सिंपल तरीका देखो, इसको मैंने कैसे ले रहा हूँ। राइट हैंड का ये एक आई बनाया, हम लोग इसको आई बोलते हैं, जैसे कि मतलब ये बन गया तो इसको आई बोलते हैं। तो ये राइट हैंड का आई ये रनिंग एंड है, ये हमारा नॉट का एंड है। नॉट जिस पे बना रहे ये एंड है। तो इसको अभी देखना आप कहाँ से मैं पास कर रहा हूँ। ये आई बनाया मैंने राइट हैंड से नीचे लिया। अभी ये आई में से अंदर से पास किया। अभी ये रोप है इसकी ऊपर से, ये रोप है जो अपना कंटिन्यू रोप का एंड है उसके नीचे से और फिर से ये आई के अंदर से बनाया और खींचा यहाँ से। ये हो गई Bowline. दूसरा तरीका बता देता हूँ आपको मैं कि आपने मारनी है Overhead knot. ये Overhead knot हो गई अपनी, बट इसको बड़ी रखनी है, छोटी नहीं करनी, बड़ी रखनी है। बाद में ये जो एंड है अपना लास्ट वाला, वही रोप को कंटिन्यू पकड़ना है। ऐसे सीधा पकड़ लिया तो ये वही आई बन गया। ये देखो वही आई बन गया। फिर से मारता हूँ, ये Overhead knot मारी, यही रोप को स्ट्रेट पकड़ना है तो ये जो रनिंग एंड है वो फ्री हो जाएगा। हो गया ये आई, अभी इसके पीछे से और इसके ऊपर से। आपको याद रखनी है ये चीज़ कि अगर आप किसी में भी बनाते हो, आई जहाँ से रोप निकल रही है वहीं से फिर से अंदर जानी चाहिए। तो इसके पीछे से ली, देखो जहाँ से निकल रही है वहीं से अंदर पीछे गई, इसको खींचा और ये हो गई आपकी Bowline. अच्छा, तो Bowline की यूज़ बता बता देता हूँ। Bowline का यूज़ होता है कि make temporary eye at the end of the rope. तो ये टेम्पररी आई हो गया, ये कहीं पे फंसाने के लिए या आ, कोई चीज़ लाइक बिट बोलार्ड हो गया, उसमें ऐसे फंसाने के लिए ऐसे यूज़ होती है Bowline. तो हम लोग तो वैसे तो Overhead knot भी यूज़ कर सकते हैं, पर Overhead knot टाइट हो सकती है। तो ये नॉट इसके लिए स्पेसिफिक स्पेशली बनाई गई है कि ये कितनी भी टाइट हो ये मजबूती से पकड़े रखेगी। बट आप जिसको इसको अगर स्लैक दे दोगे तो इजीली ये खुल भी जाएगी। तो ये है Bowline का यूज़ कि making end making eye at the end of the rope, rope के एंड पे एक टेम्पररी आई बनाने के लिए, not permanent, temporary, temporary eye बनता है। ये दो नॉट है आज की। नेक्स्ट नॉट आएगी Knot.2 के वीडियो में। और मैं आपको बता दूं कि आप uh, मेरा इंट्रोडक्शन वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें मैंने तीन चीज़ों के बारे में बताया जो आपको पहले ही क्लियर होना चाहिए। तो ये Bowline और जो आज की दो तीन नॉटें बताई वो नॉट के, के टॉपिक में आती है। ओके, तो मिलते हैं, जय हिंद।